ये दोश्तो मैं हूँ मिकी और ये जॉन का गर ये ओटो के ओपर उसका बेबी बैटा है और देखो उसकी यहाँ पर फ्रेस रखिए और दूद का डिबा और उसके नीचे स्कूटर खड़े हुए है और ये देखो जॉन ने कितने सारे अपनी छट पर पेड़ लगा रखे है अरे नहीं मेरी छट की तो रेलिंग तूट गई है अब कैसे होगा बच्चे चड़ेंगे तो गिर जाएंगे अरे तुम सब यहाँ हो या देखो ये रेलिंग तूट गई छट पर कोई मत जाना मुझे मिकी को बुलाना होगा अपनी हेल्प के लिए अरे सुनो एलिस में मिकी को बुलाने जा रहा हूँ उसके घर तब तक तुम घर का ध्यान रखना और बच्चों का बीचत पर कोई न चले ठीक है मैं बस पांच मिनट में मिकी को लेकर आता हूँ उसकी हैल्प के बिना कुछ नहीं हो पाएगा ठीक है ना अपना और बच्चों का ध्यान रखना ठीक है ठीक है मैं ध्यान रखूंगी एच्छोरे मैं बेबी को लेकर थोड़ा भाल गुमाने जा रही हूँ चलो चोटे बेबी मैं तुम्हें भार गुमा कर लेकर आती हूँ और ये देखो चोटा बेबी तो वॉकर में बैटा हूँ दीको बच्चो अलिस तो अपने बेबी को भार गुमाने लेकर जा रही है चलो तो फे मैं मिकी को बुला कर लेकर आता हूँ तुम रेलिंग लगवानी है ना चलो अरे मुझे तो गाएं का दूद भी निकालना है ख्यार कोई बात नहीं मैं आकर दूद निकाल लूँगा चलो अभी मैं मिकी का बुला कर लाता हूँ मिकी मिकी मुझे तुमारी हैल्प की जरूरत है क्या हुआ चौन क्यों परिशान हो अरे मिकी मेरे घर के जट तूट गई है तुम चलो मेरा रेलिंग नीचे गिर गया है अगर जट पर बच्चे गए तो वो गिर जाएंगे तुम जल्दी आओ ठीक है चौन मैं आ रहा हूँ तुम बेफिकर रहो मैं तुमारी रेलिंग ठीक कर दूँगा ये देखो मिकी दोनों रेलिंग तूट कर शक से नीचे गिर गई है तुम्हें मेरी मदद करनी है प्लीज इन इहां पर लगा दो हाँ हाँ चौन तुम बैठ जाओ राम से मैं लगा दूँगा तुम चिंता मत करो दो मिनट में ही काम हो जाएगा ये काम बहुत ही असान है मेरे लिए मैं आराम से कर दूँगा क्या तुम मुझे फैवी कॉल लाकर दोगे उसकी मदद से ये असानी से हो जाएगा अरे नहीं मिकी मैंने ठीक कर दिया शुक्रिया मिकी तुम बहुत अच्छे हो तुम हमेशा मेरी हैल्प करते हो तुम्हारे बीना मेरा कोई काम नहीं हो सकता अरे नहीं नहीं जॉन ऐसी कोई बात नहीं है मैं आल्वेस तुम्हारी मदद के लिए रेडियू औरे मिकी मुझे तुम्हारी एक और हैल्प चाहिए देखो ये पंखर नहीं चल रहा है क्या तुम इसे ठीक कर दोगे अरे नहीं नहीं जॉन मैं इसे ठीक नहीं कर पाऊंगा इसे तो हमें शॉप पर लेकर चलना होगा तब ही हम इसे ठीक कर पाएंगे चलो चलो तो फिर हम शॉप पर चलते हैं मिकी मैं इ गर्मी हो रही है तो हमें पेड़ों में पानी डालना भी बहुत जरूरी है चलो हम पेड़ों में पानी डाल देते हैं ये देखो मैंने पानी डाल दिया अरे अब ये मेरे पेर हरे भरे हो जाएंगे अरे ये देखो दोस्तों ये हो गया चलो जॉन की पास चलते हैं ओ देखो बच्चो इस टेक्टर ट्रॉली के अंदे तो बहुत सारी इटे बरी हुई है ये किसका टेक्टर है चलो देखते हैं पता करते हैं ओ ये तो जॉन का फ्रैंड थौर है जो टेक्टर ट्रॉली में इटे बर कर लेकर जा रहा है अरे ये क्या बच्चो तुमने देखा टेक्टर गेर गई है भाईया मिकी जॉन तुम कहा हो देखो थोर तो पलट गया है जल्दी से आओ भाईया औरे और जोन मुझे तुम्हें कुछ बताना है तुमारे फ्रेंड थॉर का एक्सिदेंट हो गया है और उसकी तक ट्रॉली में इटे गिर गई है और उसे काफी चोट आई है हमें चलना होंगा वहां पर फॉर क्या हुआ तुमें एक्सिदेंट कैसे हुआ अरे मेरे दोस्तुमें बहुत जड़े चोट लग गई होगी औरे नहीं मेरे थोर कि हमें धर की हैलफ पर नहीं होगी अरे थोर तुम pies कर रहो में तुमारी सारी इिटे ठाओलिय में रख दूंगा मेरे पास एक लिए जिसके अंदर आप Fund mund को भर कर ले आते तो शाया अदाद मुझे कोई नहीं बचा पाता चलो तुम मेरी मदद कर सकते हो तुम बस यहीं आराम से खड़े रहो या बैट जाओ मैं अभी सारी ट्रॉली में लोड कर देता हूं चलो मिकी हम इन सारी इटों को ट्रॉली में लोड कर लेते हैं जिससे हमारे थौर की हेल्प हो जाएगी हाँ जान मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए रेडी हूं अरे बच्चो मिकी और कीकी के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक करो शेयर करो चैनल को सब्सक्राइब करो मैं अपने पंखे को किसी और दिन ठीक करा लूंगा अभी मैं इसे यहीं रख देता हूं घर जाते टाइम इसे रख लूँगा अपने टर्ली के अंदर बाद में ठीक करा लूँगा फिर किसी और दीन चौन ये देखो डेक्टर गिर गया है मैं इसे सीधा कर देता हूँ अरे चौन देखो इसकी ट्रॉली तो बिल्कुल उल्टी हो गई है ये मुझे सीधी नहीं हुई क्या तुम मेरी हेल्प करोगे हाँ हाँ किकी मैं तुम्हारी हेल्प कर दूँगा ये देखो मैंने ठीक कर दिया बिल्कुल चलो इस ट्रॉली को इसमें इटे लोड करते है मिकी और चौन मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ इटे लोड करने में चलो इन इटो को मैं इसमें डाल देता हूँ मिकी चल दी करो नहीं तो हमें देर हो जाएगी अरे चलो मैं भी तुम्हारी हैल्प कर देता हूँ इते उठाने में अरे नहीं नहीं जॉन तुम बैठ चाओ हम कर देंगे थोर तुम अराम से बैठे रहना तुम्हें कुछ पधिशानी नहीं होगी चलो मिकी कुछ इते मेरी हाथ पर भी रख दो जिसे तुम्हारी हैल्प हो जाएगी इते उठाने में अरे चाओन रहने भी दो नई नई मिकी तुम मेरे हैंड पर इतो को रख दो मैं भी उठा कर इन्हें ट्रॉली में डालना चाता हूँ ठीक है चॉन जैसी तुम्हारी मरसी अरे ये देखो बच्चो जॉन ने तो कितनी सारी इटे उठागर अपने हैंड पर रख ली है और वो भी ट्रॉली में इटे लोड कर रहा है अरे नहीं ये तो काफी सारी इटे है मिकी मुझे तुम्हारी हैल्प करना बहुत अच्छा लगता है तुम जैसे तुम हमेशे मेरी मदद करने आ जाते हो वैसे ही मैं तुम्हारी मदद करना चाता हूँ अरे कीकी ये क्या कर रहे हो तुम ये इटे खाने की नहीं है ये इटे ट्रॉली में लोड करनी है ये थौर की इटे है अरे ये तो बहुत अच्छी इट है ये तो बहुत टेस्टी लग रही है मुझे लगता है ये बिस्किट है अरे नहीं कीकी को कोई कैसे समझाए ये बिस्किट नहीं है ये इटे है ये देखो हमारी ट्रॉली लोड होने वाली है सारी इटे इसके अंदर भर रही है मिकी मुझे थोड़ी प्यास लगी है क्या तुम मुझे पानी लाकर दोगे हाँ हाँ जॉन मैं तुमारे लिए पानी ला सकता हूँ तुम बस बैट हो मैं अभी लेकर आता हूँ तुमारे लिए पानी तब तक तुम ट्रॉली को लोड करो अरे बस थोड़ी हीट है बची है ट्रॉली तो लोड होने वाली है ये देखो दोस्तो मेरी ये वाली ट्रॉली भी लोड हो चुकी है अरे सुनो थोर तुम जल्दी से अपने टेक्टर को लेकर निकल जाओ तब तक में दूसर टेक्टर लेकर आता हूँ और थोर सुनो संभल कर जाना, इस बार तुम बस गिर मत जाना, मुझे बहुत फिकर है तुमारी, चलो मैं भी आ रहा हूँ तुमारे पीछे पीछे अपने टैक्टर को लेकर, संभल कर जाना थोर ये देखो बच्चो थौर तो अपना टेक्टर लेकर निकल गया है अरे ये देखो थौर आ चुका है मैं यही पर वेट करता हूँ जौन का, जौन भी आने वाला होगा थौर मैं आ गया हूँ, तुम आराम से बैठ चाओ ये देखो बच्चो जॉन और थोर तो आ गए है अपने घर और उनके टेक्टर भी आ गए है उसमें से इटे नहीं गिरी अरे ये तो जॉन का घोड़ा है जो जॉन के पास आया है लगता है इसे प्यास लगी है इसे पानी डाल देता हूँ थोड़ा सा रुपो मैं तुम्हारे लिए पानी लेका राता हूँ दोस्तो यह मेरा घोरा है और इसका नाम है जंबो चलो इसके लिए पानी लेने चलते हैं बात्रूम में चलो थोड़ा पानी भर लेते हैं उसके बाद जॉन को पिलाएंगे अरे मेरी बार्ती तो भर गई है चलो गिये लो जम्बो में पानी ले आया हूँ जल्दी से पानी पी लो देखा बच्चो आपने जॉन तो अपने जम्बो से बहुत प्यार करता है और कितना सारा पानी लेकर आया है उसके लिए शुक्रिया मिकी आज तुमने मेरी बहुत हैल्प करी तुम्हारे बिना कुछ नहीं हो पाता है शुक्रिया मिकी और किकी दोस्तों मिकी और किकी के लिए जल्दी से लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दो अरे भाया तुम कहां गयो जल्दी से आ जाओ अरे नहीं उससे भाया की बुलट टूट का नीचे गिर गई और भाया तो रो रहे हैं की की ये तुमने क्या किया तुमने मेरी बुलट को तोड़ दिया अब ये कैसे ठीक होगी कि तुमने मेरी बुलाट को नीचे फैकर तोड़ दिया था ना और मैं यह भूड विल्हट नहीं दूगा ले अब से दो नमुझे बुलाट मुझे चाहिए बुलाट मामा इंच और लोकि नहीं बिलेगी जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक करो, शेर करो और चैनल को सबस्क्राइब करो. तब तक में मिकी को यह बुलट एः री देता हूँ. क्या कहते हो बच्चो चलो वैसे ही मेरा चुटेबाइब आ हमें से बहुत प्यार करता हूँ. चलो तो फिर में धी से बुलट इजेता हूँ. बहिया मुझे बहुत गुस्सा रहा है चल दी से तो अरे ये क्या हो किकी ने तो अपने भाई को पिटाई कर दी है ये किकी तो ऐसे ही करता रहता है दोस्तों जल्दी सा आप में दी वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करो तब तक के लिए बाई